नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dhanraj shorthand academy steno classes में। दोस्तों, आज का हमारा Dictation है जनसत्ता संपादकीय-नई शिक्षा, गति 105 शब्द प्रति मिनट। Dictation स्टार्ट होगी पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। बदलती ज़रूरतों के अनुसार शिक्षा नीति में बदलाव की दरकार लंबे समय से महसूस की जा रही थी विराम मगर अब तक 1986 में बनी शिक्षा नीति के अनुसार ही शिक्षा व्यवस्था को संचालित किया जा रहा था विराम उन्नीस सौ बानवे में इस नीति में कुछ बदलाव जरूर किया गया, पर उसे पर्याप्त नहीं माना जा रहा था विराम इसलिए भाजपा ने 2014 के अपने चुनाव घोषणा पत्र में नई शिक्षा नीति लाने का भी अहम वादा किया था विराम सत्ता में आने के बाद उसने इस दिशा में कदम भी उठा दिया था विराम आखिरकार व्यापक सलाह मशविरों और सुझावों के बाद के कस्तूरी रंगन समिति द्वारा तैयार नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति घोषित कर दी गई है विराम स्वाभाविक ही इससे शिक्षा के क्षेत्र में अपेक्षित बदलाव की उम्मीद जागती है। नई शिक्षा नीति का मकसद स्कूल से लेकर उच्च शिक्षा तक समय की मांग के अनुसार पाठ्यक्रमों में बदलाव और उसके जरिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर युवाओं को प्रतिस्पर्धी परिवेश के लिए तैयार करना है विराम इससे युवाओं में कौशल विकास, नवोन्मेषी अनुसंधान और रोजगार के नए अवसर पैदा करने में मदद मिल सकती है विराम नई शिक्षा नीति का जोर विद्यार्थियों के व्यक्तित्व और कौशल विकास के लिए शिक्षकों के प्रशिक्षण पर भी है विराम इसके अलावा शिक्षा खर्च को छः फीसदी तक ले जाने का संकल्प है। अब मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर फिर से शिक्षा मंत्रालय हो गया है विराम पैरा वैश्वीकरण के बाद की नई स्थितियों में शिक्षा क्षेत्र में बदलाव बड़ी ज़रूरत थी। यूपीए सरकार के समय ज्ञान आधारित अर्थव्यवस्था विकसित करने की बात उठी थी विराम उसके अनुसार शिक्षा क्षेत्र में बदलाव लाने और रोजगारोन्मुख शिक्षा प्रणाली बनाने का संकल्प लिया गया था विराम मगर इस दिशा में कोई उल्लेखनीय प्रगति नहीं हो पाई थी विराम फिर हमारे देश में जिस तरह शिक्षा क्षेत्र में विषमता बढ़ती गई है, उसमें बुनियादी शिक्षा और फिर उच्च शिक्षा के स्तर पर व्यवहारिक बदलाव करने की मांग उठती रही है विराम फिलहाल सरकारी और निजी शिक्षण संस्थाओं की पढ़ाई लिखाई के स्तर और सुविधाओं में बहुत बड़ा अंतर नज़र आता है। इसे लेकर व्यापक सामाजिक असंतोष भी देखा जाता है विराम इस अंतर को पाटना बहुत ज़रूरी है। फिर उच्च शिक्षा के स्तर पर हमारे देश के विश्वविद्यालय पढ़ाई लिखाई के तरीके, अनुसंधान सुविधाएं आदि के पैमाने पर दुनिया के विश्वविद्यालयों के सामने फिसड्डी साबित हो रहे हैं। इस स्थिति से उबरने की ज़रूरत भी रेखांकित की जाती रही है विराम अब उच्च शिक्षा केवल सांस्कृतिक आदान प्रदान कार्यक्रमों के तहत विद्यार्थियों को एक से दूसरे देशों में भेजने का मामला नहीं रह गया है विराम यह व्यावसायिक मामला भी है। नई शिक्षा नीति में इसे ध्यान में रखते हुए सरकारी और निजी विश्वविद्यालयों को प्रोत्साहित और विकसित करने की रूपरेखा तैयार की गई है विराम पैरा शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार न आने पाए या फिर विद्यार्थियों के कौशल विकास की दिशा में अपेक्षित नतीजे न आ पाने की बड़ी वजह शिक्षकों का नवोन्मेषी और नई ज़रूरतों के मुताबिक तैयार न होना रहा है विराम नई शिक्षा नीति में इस बिंदु पर विशेष रूप से ध्यान केंद्रित किया गया है विराम फिर पाठ्यक्रमों का स्वरूप रोजगार और विशेष योग्यता अर्जित करने, अनुसंधान आदि के आधार पर तैयार करने पर जोर दिया गया है विराम दरअसल अब शिक्षा प्रणाली को न सिर्फ अपने देश की बल्कि वैश्विक ज़रूरतों के मुताबिक ढालना बहुत ज़रूरी है ताकि विज्ञान, तकनीकी शिक्षा, सामाजिक विज्ञान आदि क्षेत्रों में प्रतिभाओं को आगे बढ़ने का मौका मिल सके विराम नई शिक्षा नीति से यह मकसद सध सकता है विराम अब सरकार का जोर इसे पूरी तरह लागू करने पर होना चाहिए पूर्ण विराम।
तो कैसी लगी आप सभी को Dictation कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।